अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ahsan Mahmood and welcome to Zaions. Last video में हमने स्टडी किया था कि हम React Native का प्रोजेक्ट कैसे सेटअप कर सकते हैं यूजिंग React Native CLI। आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि हम एक React Native का प्रोजेक्ट कैसे सेटअप कर सकते हैं यूजिंग Expo CLI। चलते हैं वीडियो की तरफ। स्टार्ट करते हैं Expo CLI के इंट्रोडक्शन से। यहाँ पे मैं गूगल क्रोम में आ जाऊंगा और सर्च करूंगा React Native। वंस अगेन हम React Native को ही सर्च करेंगे और उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे react native dot dev। यहाँ से मैं गेटिंग स्टार्टेड पे क्लिक करूंगा और वंस अगेन हम जिस पेज से हमने लास्ट वीडियो में स्टार्ट किया था वहीं पे आ गए हैं। लास्ट वीडियो में हमने React Native CLI को यूज़ किया था, अब हम Expo Go को यूज़ करेंगे और इसमें बेसिकली सेटअप काफ़ी कम है। इसमें सिर्फ और सिर्फ हमने ये कमांड एक रन करनी है और ये हमारे लिए प्रोजेक्ट बना देगा। मैंने ये कमांड पहले ही यहाँ पे रन की हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने क्या किया, मैंने वापस मेन प्रोजेक्ट में आया, बेसिकली मैं इस फोल्डर में वापस आया, इस रूट फोल्डर में, और यहाँ पर ये कमांड मैंने रन कर दी जिसमें कि मैंने नाम लिख दिया R N for React Native project using Expo. Okay, और वो कमांड ने उसको इंस्टॉल वगैरह करने के बाद, पैकेजेस इंस्टॉल करने के बाद वो अब मुझे बता रहा है कि आप इस में मूव करें और उसके बाद ये तीन कमांडें हैं जिनको रन कर सकते हैं। तो आप भी इसको बेसिकली ट्राई कर लीजिएगा। अगर कोई भी मसला है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा, मैं उसको आंसर कर दूंगा। नेक्स्ट अब हम देखेंगे कि हम React Native नेक्स्ट अब हम इस प्रोजेक्ट के फोल्डर स्ट्रक्चर को गो थ्रू करेंगे और फिर फाइनली हम इस प्रोजेक्ट को रन करके देखेंगे और उसी के साथ हम इस वीडियो को कंक्लूड करेंगे। मैं यहाँ पर मूव करूंगा React Native project using Expo। Okay, ये मैंने इसका नाम रखा था फोल्डर का और इसे कोड एडिटर में ओपन कर लूँगा। यहाँ पे मैं डबल क्लिक करके इसे एक्सपेंड कर लूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो फोल्डर स्ट्रक्चर है, अगर React Native CLI से जो हमने बनाया था कंपेयर टू दैट ये बहुत ज़्यादा लीन है। और एक और चीज़ आपने नोट की होगी कि ये बाय डिफॉल्ट javascript को यूज़ कर रहा है, जबकि React Native CLI से जो हमने प्रोजेक्ट बनाया था वो टाइपस्क्रिप्ट को यूज़ कर रहा था और मैं पर्सनली टाइपस्क्रिप्ट को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। यहाँ पे ये एक straight forward simple app dot J S है जो कि हमारी ऐप की मेन लैंडिंग फाइल है, बेसिकली जो रूट फाइल है वो ये है। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं पैकेज डॉट जेसन है जिसमें कि ये चंद ही पैकेजेस हैं। React Native का जो प्रोजेक्ट हमने बनाया था उसमें पैकेजेस भी ज़्यादा थे। मैं उसको भी ओपन कर लेता हूँ ताकि आप साइड बाय साइड देख सकें कि क्या डिफरेंस था। React Native project using React Native CLI, इसको ओपन कर लेते हैं और ये आप साइड बाय साइड देख सकते हैं कि इन दोनों में कितना ज़्यादा डिफरेंस है।
कि React Native CLI के साथ जो हमने बनाया था उसमें बेसिकली काफ़ी ज़्यादा चीज़ें और भी कॉन्फ़िगर थी, और मोस्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो टाइपस्क्रिप्ट इटसेल्फ है। यहाँ पे बेसिकली ये Expo CLI के साथ मैंने बनाया और मैंने कोई बेसिकली उसको स्पेशल कमांड नहीं थी दी, मैंने सीधा जो यहाँ पे मेंशन था उसी को यूज़ करके इसको बना दिया है। Expo गो में और भी काफ़ी ज़्यादा कमांड्स हो सकती हैं जो कि हमें React Native पर, सॉरी टाइपस्क्रिप्ट के साथ प्रोजेक्ट को बनाने में काम आए और भी ज़्यादा, लेकिन अभी के लिए मैंने इसको सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड एक प्रोजेक्ट बनाया है और यहाँ पर मेन हमारे लिए जो फाइल है वो ये है। और उसके बाद ऑब्वियसली आप यहाँ पे सोर्स का फोल्डर बनाएंगे और उसमें बाकी जितनी भी हमें कोड हमें चाहिए होगा, स्क्रीन्स सारी चीज़ों को बना के इस मेन ऐप में इंपोर्ट करेंगे और ये मेन जो ऐप डॉट जे एस की फाइल है ये ऑटोमेटिकली चल जाएगी यूजिंग Expo, कि Expo इस फाइल को रन करेगा और इसमें जो चीज़ें और इंपोर्ट हुई होंगी वो सारी चीज़ें आपकी ऐप को डिफाइन करेंगी। नेक्स्ट अब इस प्रोजेक्ट को चला के देखते हैं। जो एक काफ़ी बड़ा ह्यूज एडवांटेज है Expo CLI को यूज़ करने का वो ये है कि जब हम इसको रन कर रहे होते हैं, मैं आपको ये करके दिखाता हूँ। जब हमने React Native का प्रोजेक्ट चलाया था तो ऑब्वियसली वो लोकल ये सिमुलेटर वगैरह पे चला था और उसके लिए बेसिकली जो डेवलपमेंट वगैरह क्राइटेरिया हमारे पास, अ, मैक ओएस होना चाहिए क्योंकि उसमें सिमुलेटर पे चलाना है, डेवलपमेंट क्राइटेरिया ज़रा स्ट्रिक्ट है। Expo CLI को यूज़ करते हुए आप iOS की डेवलपमेंट भी कर सकते हैं विंडोज़ पे। कैसे? बेसिकली आप इसको सबसे पहले प्रोजेक्ट को रन करेंगे, ये मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आए, देखें स्टार्ट की कमांड है तो npm start करेंगे, वेट करेंगे इस कमांड का कंप्लीट होने का। जैसे ही ये कमांड कंप्लीट हो जाएगी तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगी तो आपका प्रोजेक्ट, अभी ये project at least running form में आ गया। अगर तो आप मैक ओएस पे हैं तो फिर तो बहुत आसानी है, आप सिर्फ आई दबाएं, ये सामने लिखा हुआ है और वो सिमुलेटर में, iOS simulator में इस ऐप को रन कर देगा। लेकिन अगर विंडोज पे भी आप हैं और लेकिन आपके पास आईफोन है, ऑब्वियसली आपके पास या तो मैक होना चाहिए या आईफोन होना चाहिए। अगर आपके पास आईफोन है और आप मैक ओएस सॉरी विंडोज पे हैं तो आप इसको स्कैन कर सकते हैं। आपको अपने आईफोन में Expo गो, ये एक ऐप है Expo गो, जो कि सिर्फ Expo के लिए है, Expo CLI के लिए, ऑन आईफोन। इसको सर्च करें और ये आ गया, ये ऐप है और ये मेरा बेसिकली उसको ओपन कर देगी मेरे ख्याल से, ठीक है। ये आप इंस्टॉल कर लें, मैंने इसको एंड्रॉयड में ऐड किया हुआ है, मैं इस पर वापस आता हूँ अभी। और आप यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ, मेरे पास अभी एंड्रॉयड फ़ोन है तो मैं उसमें ओपन कर रहा हूँ Expo गो को, और मैंने सिर्फ और सिर्फ इतना काम करना है कि यहाँ से जब आप ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे तो आपके सामने एक आ रहा होगा स्कैन क्यूआर कोड। आप उस चीज को स्कैन करेंगे तो यहाँ पे ये देखिएगा, यहाँ पे एक नई एंट्री शो होगी। मैंने बेसिकली इसको स्कैन किया अपने यहाँ पे मोबाइल में, फिजिकल एंड्रॉयड मोबाइल में, और अभी वो लोड कर रहा है, बेसिकली वो कनेक्शन बना रहा है। इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से इंटरनेट के थ्रू ये एक्सपोर्ट कर रहा है बंडल को और इस मेरे मोबाइल में इंटरनेट के थ्रू इंपोर्ट करेगा। तो एक दफ़ा फेल हो गया, मैं एक दफ़ा फिर स्कैन करता हूँ और होपफुली ये चल जाएगा। अगर अब ये फेल होगा तो मैं इसका पहले, और आपका जो बेसिकली Expo गो का वर्जन है आपका वो अप टू डेट होना चाहिए, मैच करना चाहिए, इस तरह की थोड़ी सी चीज़ें हैं जो कि कर सकती हैं। मैं इसको यहाँ से क्लोज करूँगा एक दफ़ा और एक दफ़ा रीस्टार्ट कर लूँगा, जस्ट टू मेक श्योर कि ये बेसिकली इसमें सिमुलेटर में चलने की वजह से कोई कंफ्लिक्ट नहीं आ रहा इसको। यहाँ पे आगे, और अब मैं सिर्फ और सिर्फ फिर एक दफ़ा इसको स्कैन करूँगा क्यूआर कोड को। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कोई बटन नहीं अभी दबाया और ये बेसिकली अभी मेरे फ़ोन में एक दफ़ा फिर इसको लोड करने की कोशिश कर रहा है। देखते हैं इस दफ़ा ये सक्सेस होता है कि नहीं। ये मैंने काफ़ी दफ़ा इस तरह डेवलपमेंट की हुई है, ये बहुत ज़्यादा ईजी है। आप सिर्फ ये क्यूआर कोड स्कैन करते हैं Expo गो ऐप में और ये लाइव आपके मोबाइल में उस ऐप को रन करके दिखा देता है Expo गो पे। ओके, अभी के लिए वहाँ पे एरर आ रहा है। बेसिकली आप इसे ट्राई करिएगा और मोस्ट प्रोबेबली आपके लिए ये काम कर जाएगा। मेरी शायद ऐप का वर्जन और आउटडेटेड है, इस वजह से इशू आ रहा है। और यहाँ पे मैं वापस इसको iOS सिमुलेटर में ओपन कर लूँगा और ये होपफुली यहाँ पे ओपन हो गया। ये देख सकते हैं Expo गो की ऐप ओपन हुई है और उसी के साथ इसने यहाँ पे बेसिकली ये बंडल को सेंड किया और ये हो गया। अब एक दफ़ा फिर हम इसमें चेंज करके देखेंगे और देखेंगे कि वो यहाँ पे रियल टाइम में रिफ्लेक्ट होगा। होपफुली आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये चीज़ आ रही है। और React JS में और React Native में ये मैंने आपको डिफरेंस बताया था कि हम यहाँ पर HTML use नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते कि div और समथिंग, इस तरह करेंगे तो एरर आ जाएगा कि ये चीज़ उसको नहीं पता। आपने अगर टेक्स्ट लिखना है तो आप देख सकते हैं ये टेक्स्ट है जो कि React Native हमें दे रहा है। तो हम क्या यूज करेंगे, अगर कोई टेक्स्ट करना है तो रिएक्ट टेक्स्ट जो कि React Native का कंपोनेंट है उसको यूज करेंगे और उसमें टेक्स्ट लिखेंगे। सेव करूंगा तो आप देख सकते हैं कि वो नीचे आ गया। इसकी स्टाइलिंग वगैरह करनी है तो वो आप स्टाइल का कंपोनेंट बेसिकली जो एट्रीब्यूट है उसको यूज करते हुए जितनी प्रॉपर्टीज है ना सीएसएस की ऑलमोस्ट सारी सपोर्टेड हैं। जो अनसपोर्टेड प्रॉपर्टीज हैं वो इसकी ऑफिशियल डॉक्स पे लिखी हुई हैं और वो बहुत ज्यादा कम है। मोस्ट प्रोबेबली आपकी बाकी जो सारी प्रॉपर्टीज हैं वो काम कर जाएंगी। और यहाँ पे बेसिकली इस वजह से नहीं आया क्योंकि इन दोनों का डिस्प्ले इनलाइन है। और यहाँ पे बेसिकली मैं इसको मूव कर देता हूँ एक और व्यू में, सॉरी व्यू का वी कैपिटल होना चाहिए इसमें, और इस चीज़ को मैं मूव कर देता हूँ इसमें सेव, और इसका बैकग्राउंड कलर लगा के देख लेते हैं, बैकग्राउंड कलर रेड। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इस वजह से आ रहा है। और इसको मैं कह देता हूँ डिस्प्ले और फ्लेक्स और नन ही है, फ्लेक्स, और यहाँ पर बेसिकली मैं इसको कह देता हूँ हाइट 300 पिक्सल। सेव करते हैं और सॉरी यहाँ पे पिक्सल वगैरह नहीं आते सच यूनिट, आपको, अ, बेसिकली डायरेक्ट जो है नंबर देना पड़ता है और ये ऑटोमेटिकली उसको पॉइंट्स में कन्वर्ट कर देता है जो कि यूज होता है। तो यही मसला यहाँ पे भी था, सॉरी क्योंकि मैं <laughs> जावास्क्रिप्ट वर्ड में बहुत ज़्यादा रह चुका हूँ तो इस वजह से वो थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। अच्छा, तो आपने यहाँ पे डायरेक्ट जितने पिक्सल आप देना चाह रहे हैं उतने पॉइंट्स आप यूज कर लें, और परसेंटेज में अगर देना चाह रहे हैं तो फिर आप बेसिकली, अ, इसको यूज कर सकते हैं। बेसिकली स्ट्रिंग होना चाहिए, बाकी यूनिट्स यहाँ पे अवेलेबल है। और अभी के लिए मैं 300 इसको करके ये कर दूँ, और फॉन्ट साइज वगैरह सारी चीज़ें अवेलेबल हैं और ये बहुत ज़्यादा आसान है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बेसिकली, अ, इसके दो कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे यूज़ हो रहे हैं। एक तो ये है कि यहाँ पे हम ऑब्जेक्ट पास कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट रेफरेंस टाइप होता है, अगर मेन कंपोनेंट री रेंडर होगा तो ये भी री रेंडर हो जाएगा, इस वजह से भी इस स्टाइल के कांस्टेंट को यूज करना जरूरी है। और दूसरा ये style sheet basically React Native का इटसेल्फ एक, अ, यूटिलिटी है स्टाइल्स को क्रिएट करने के लिए। तो आपने स्टाइल शीट React Native से लेनी होती है, डॉट क्रिएट, और उसमें एक ऑब्जेक्ट पास करना होता है। यहाँ पे आप ऑलमोस्ट सारी सी एस एस की प्रॉपर्टीज यूज कर सकते हैं जो कि एक Mobile app में मेक सेंस करती हैं। ऑब्वियसली आप Mobile app में, अ, जो है कुछ प्रॉपर्टीज जो है नहीं सेंस करती, वो जैसे कोर्स में आएंगी वो मैं आपको बता दूंगा कि ये प्रॉपर्टीज सपोर्टेड नहीं है, बाकी मोस्ट प्रोबेबली सारी सपोर्टेड है। और उसके बाद आप सिर्फ और सिर्फ उसको यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। जैसे कि मैं इसको यहाँ से कट कर सकता हूँ और यहाँ पे कह सकता हूँ टेक्स्ट कंटेनर, ओके, और इसको इसके असाइन कर दूँ और इस चीज़ को यहाँ पर असाइन कर दूँ स्टाइल्स डॉट दिस। और अभी अगर मैं बेसिकली यहाँ से इसको कमेंट आउट करता हूँ, सेव करता हूँ, तो ये अनकमेंट करता हूँ तो आप देख सकते हो। और ये तरीका इनलाइन स्टाइल से बेहतर है, ये करना चाहिए, इनलाइन स्टाइल्स नहीं लिखने चाहिए। ये था Expo Go CLI के साथ एक React Native की ऐप को क्रिएट करना और उसको यूज करना। नेक्स्ट मैं आपको कुछ एडवांटेजेस बताऊंगा कि Expo CLI को यूज करने के एडवांटेजेस क्या हैं और डिसएडवांटेजेस क्या हैं over simple React Native CLI। Expo CLI को यूज करने के जो एडवांटेजेस हमारे पास हैं वो मैं यहाँ पे पॉइंट आउट कर देता हूँ। सबसे पहले बेसिकली आप ड्यूरिंग डेवलपमेंट कोई भी बिल्ड बनाने के बिना ही इसको अपनी फिजिकल डिवाइस पर टेस्ट कर सकते हैं।
उसके अलावा आप, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप विंडोज़ पे भी हैं तो आपके पास आईफोन है तो आप विंडोज़ पे रहते हुए आईफोन का बेसिकली कोड लिखते जाएं और उसको फिजिकल आईफोन के साथ क्यूआर कोड स्कैन करके टेस्ट कर लें। यही पॉइंट एक और सेंस में Expo की बेसिकली एक एडवांटेज पॉइंट है कि आप इसको Expo पे जो ऐप डेवलप करते हैं आप डायरेक्टली इसको पुश कर सकते हैं Expo गो पे। Expo गो पर आप पुश कर सकते हैं, जो कि बेसिकली Expo की डेव वेबसाइट है, इस पे आप पुश कर सकते हैं और आपकी प्रोफाइल से कोई भी बेसिकली वो पब्लिक एक क्यूआर कोड जनरेट कर देगा आपके लिए, इसका बंडल सेव करेगा उस सर्वर पे अपने, और उसको जो भी स्कैन करेगा वो आपकी ऐप को Expo गो ऐप के साथ, इस ऐप के साथ टेस्ट कर सकता है। तो ये एक और एडवांटेज है। उसके अलावा एक जो और एडवांटेज है वो ये है कि हमारे पास यहाँ पर Expo के बहुत ज़्यादा प्लगइन्स वगैरह हैं। अगर मैं यहाँ पर Expo की डॉक्यूमेंटेशन में आता हूँ और यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो आपको यहाँ पे बेसिकली इसके प्लगइन्स मिलेंगे, जो कि मैं डायरेक्ट सर्च कर लेता हूँ Expo plugins for React Native. तो बहुत ज़्यादा प्लगइन्स हैं जो Expo ने बनाए हुए हैं, जो कि Expo की ऐप में आउट ऑफ द बॉक्स काम करते हैं और उससे हमें काफ़ी ज़्यादा काम करने में काफ़ी आसानी होती है, जैसे कि fonts management, camera management, file management और इस तरह की और बहुत सारे प्लगइन्स। इस पॉइंट को भी मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, other users can test your app many official Expo plugins. ये हो गए कुछ एडवांटेजेस। नेक्स्ट अब हम देखेंगे कि Expo CLI को यूज करने के डिसएडवांटेजेस। Expo CLI को यूज करने के एडवांटेजेस तो हमने देख लिया है कि बेसिकली, अ, हम खुद फिजिकल डिवाइस पे टेस्ट कर सकते हैं, कोई दूसरा हमारी ऐप को टेस्ट कर सकता है, प्लगइन्स हैं, तो हम इसे ही क्यों ना यूज करें, React Native CLI को क्यों यूज करें, क्योंकि बेसिकली इसको यूज करने के डिसएडवांटेजेस भी हैं। ये एडवांटेजेस हो गए, ये एडवांटेजेस हो गए, साथ में हम डिसएडवांटेजेस को भी देखें। Expo CLI को यूज करने के डिसएडवांटेजेस में से सबसे पहला ये है कि आपकी ऐप का जो साइज है वो इंक्रीज करता है, क्योंकि ऑब्वियसली Expo CLI उस पर रैपर्स वगैरह ऐड कर देती है, उसकी वजह से उस पर जो साइज है वो इंक्रीज करता है। परफॉर्मेंस पर भी थोड़ा इफेक्ट पड़ता है। वंस अगेन उसने अपने रैपर्स वगैरह ऐड किए होते हैं तो उसकी वजह से परफॉर्मेंस पे भी इफेक्ट पड़ता है। उसके अलावा, उसके अलावा आपकी ऐप में डिपेंडेंसीज ज़्यादा होती हैं। वंस अगेन क्योंकि हमने Expo को यूज़ कर रहे हैं तो उसकी डिपेंडेंसीज ज़्यादा होंगी और हम एक किस्म के कह लें कि जो नेटिव वे है, जो फ्री वे है, उससे थोड़ा सा दूर हो जाते हैं। तो ये कुछ तो ये कुछ रीजंस हैं कि हम Expo CLI को क्यों कंसिडर ना करें। लेकिन बेसिकली अगर आपका इस चीज़ से कंसर्न नहीं है कि अगर आपकी ऐप का साइज एक दो एम बी या कुछ एम बी इंक्रीज हो जाए, परफॉर्मेंस में नोटिसेबली इतना कोई लैग नहीं आता, कुछ एक आधे सेकंड का या मिली सेकंड्स का लैग होगा। और अगर आपको डिपेंडेंसीज के आपने काफ़ी ज़्यादा पैकेजेस आगे इंस्टॉल किए और आप कुछ और Expo पैकेजेस जो कि ऑब्वियसली आपको फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करेंगे उनसे ओके है, तो आपके लिए Expo CLI एक काफ़ी ग्रेट चॉइस है। अदरवाइज आप React Native CLI से कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन अभी हमारे पास एक और ऑप्शन है जो कि है बॉयलर प्लेट्स, उसको हम नेक्स्ट स्टडी करेंगे। तो ये थी आज की वीडियो। आज की वीडियो में हमने देखा कि Expo CLI क्या है, ये React Native CLI से किस तरह डिफरेंस है, इसको हमें क्यों यूज़ करना चाहिए, क्यों नहीं यूज़ करना चाहिए। हमने Expo CLI को यूज़ करते हुए एक प्रोजेक्ट को सेटअप किया, उसको रन करके देखा, हमने उसके कोड फॉर्मेट को देखा और हमने ओवरऑल एक्सो और हम ओवरऑल Expo CLI के साथ इंट्रोड्यूस्ड हुए। नेक्स्ट वीडियो में हम बॉयलर प्लेट के कॉन्सेप्ट को देखेंगे कि बॉयलर प्लेट क्या होता है। नेक्स्ट वीडियो में अब हम बॉयलर प्लेट के कॉन्सेप्ट को देखेंगे कि बॉयलर प्लेट का कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसको हमें क्यों यूज करना चाहिए और कुछ मोस्ट पॉपुलर जो React Native के बॉयलर प्लेट्स हैं उनको सर्च आउट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में, उससे जो नेक्स्ट बाद में वीडियो आएगी, हम जो एक बॉयलर प्लेट को डिसाइड करेंगे उसको यूज करते हुए एक React Native का प्रोजेक्ट बनाएंगे, उसके फोल्डर स्ट्रक्चर वगैरह से गो थ्रू करेंगे और फिर फाइनली हम एक टू डू ऐप बनाएंगे। होपफुली आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस सीरीज को अपने उस फ्रेंड कोलीग के साथ जरूर शेयर करें जो React Native को सीखना चाह रहा है। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Don't forget to like this video and also subscribe to my channel.